सो हे गाइज, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे ही होंगे। इस वीडियो में आप लोग मैं बताऊंगा masti app Me Account Kaise Create Kare, इसमें फ़ोटो कैसे चेंज करें, नाम कैसे चेंज करें, पासवर्ड कैसे क्रिएट करें। तो वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप ना कीजिएगा, इस वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहें। तो ना देर करते हुए करते हैं वीडियो को स्टार्ट, let's go. Video के डिस्क्रिप्शन में masti app का लिंक है, वहां पे जब आप क्लिक करेंगे तो सीधे प्ले स्टोर पे प्रवेश करेंगे। यदि आप वहां पे क्लिक नहीं करते हैं तो अपना प्ले स्टोर ओपन कर लीजिए। मैं यहां से अपना प्ले स्टोर ओपन कर लेता हूं। यहां पे बगल में स्क्रीन में शो भी करता होगा, ठीक है। यहां पे आपको सर्च करना है mastiishorts ऐप। यहाँ पे बगल में देख सकते हैं कि कैसे लिखा हुआ है, सेम टू सेम ऐसा ही आपको भी लिखना है। जैसे ही यहाँ पे सर्च करेंगे ना तो दो नंबर पे एप्लीकेशन आएगा, इसका आइकन आप देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे इंस्टॉल करने का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है, थोड़ा सा समय लगेगा, यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं मेरा एप्लीकेशन डाउनलोड भी हो गया। यहाँ पे फिर से दो ऑप्शन मिलेगा, एक ऑन इंस्टॉल एक ओपन। तो यहाँ से सीधे ओपन वाले पे क्लिक कर देना है। जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे अलाउ करने का ऑप्शन आ जाएगा, यहाँ पे अलाउ कर देना है। यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिलेगा अकाउंट क्रिएट करने का। पहला है मोबाइल नंबर, दूसरा है फेसबुक, तीसरा है गूगल से। तो मैं आप लोगों को बोलूँगा कि कभी भी आप लोग अकाउंट क्रिएट कीजिए तो मोबाइल नंबर से ही क्रिएट कीजिए, ठीक है। तो मैं यहाँ से मोबाइल वाले पे क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे चार ऑप्शन ओपन होगा। पहला ऑप्शन है मोबाइल नंबर, दूसरा ऑप्शन है पासवर्ड, तीसरा ऑप्शन है लॉगिन और चौथा ऑप्शन है लॉगिन विथ एसएमएस कोड, ठीक है। तो आपको यहाँ पे अकाउंट कैसे क्रिएट करना है कि मोबाइल वाले नंबर की जगह पे मोबाइल नंबर डाल देना है। तो मैं यहाँ पे एक अपना मोबाइल नंबर डाल देता हूँ। यहाँ पे मोबाइल नंबर डालने के बाद से आपको क्या करना है कि यहाँ पे नीचे लॉगिन विथ एसएमएस कोड का जो ऑप्शन है ना, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, जो भी मोबाइल नंबर डाले हैं उस पर एक ओटीपी जाएगा। यहाँ पे मैं ओटीपी फिल कर दिया, नीचे सबमिट करने का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे ना, आपका अकाउंट तो यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। जो भी मेंबर्स यहाँ पे लाइव होंगे यहाँ पे शो कर देंगे। पर यहाँ पे आपको कुछ नहीं छेड़ना है, अभी आपका अकाउंट क्रिएट हुआ नहीं है, अभी बहुत कुछ बाकी है। यहाँ पे प्रोफाइल का ऑप्शन है, यहाँ पे आप क्लिक कीजिए। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे ना तो आपका प्रोफाइल ओपन होके आ जाएगा, ठीक है। यहाँ से अब जो प्रोसेस है ना, आप बिल्कुल ध्यान से समझिएगा। यहाँ पे एडिट प्रोफाइल का ऑप्शन है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपका पूरा बायोडाटा यहाँ पे जो भी आपको सबमिट करना है अच्छा से सबमिट करना है, क्योंकि मंथ में एक बार ही आप चेंज कर सकते हैं यहाँ पे यूजर आईडी।
सबसे पहले यहाँ पे फ़ोटो पूछा गया है तो मैं यहाँ पे अपना एक फ़ोटो डाल देता हूँ। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे और एल्बम पे क्लिक करना है, इसको अलाउ कर देना है, आपका गैलरी ओपन हो जाएगा। जो भी आप फ़ोटो रखना चाहते हैं यहाँ पे फ़ोटो रख सकते हैं। तो मेरा फ़ोटो यहाँ पे सेव हो गया। उसके बाद से यहाँ पे नंबर है, नंबर को तो मेरे को छेड़ना नहीं है। जीमेल, मेरे को जीमेल नहीं डालना है। और उसके बाद से यूजर आईडी, यही जो है यूजर आईडी किसी से चेंज नहीं हो रहा है। बहुत सारे यूजर्स का यही प्रॉब्लम है कि यूजर आईडी चेंज नहीं हो रहा है। क्यों नहीं हो रहा है? क्योंकि वो लोग क्या करते हैं कि किसी के ब्रॉड पे चले जाते हैं, बातें करने लगते हैं, उसके बाद से आते हैं तो यहाँ पे यूजर आईडी चेंज करते हैं। ऐसा गलती नहीं करना है। सबसे पहले यहाँ पे आना है और इस यूजर आईडी को डिलीट कर देना है। डिलीट करने के बाद से यहाँ पे बगल में स्क्रीन में शो कर रहा है, ऐसा ही आपको यूजर आईडी बनाना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक यूजर आईडी बनाता हूँ। तो मैं यहाँ पे लिख दिया धनेश, यहाँ पे डैश नहीं डालना है बिल्कुल, यहाँ पे जीरो जीरो सेवन कर देता हूँ, ठीक है। उसके बाद से यहाँ पे नीचे नाम, ये तो आपको पता है, नाम जो भी अपना रखना चाहते हैं यहाँ पे रख सकते हैं, इसमें डैश आप डाल सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद से अबाउट यूजर, यहाँ पे अपने बारे में कुछ भी लिख सकते हैं या अपने masti app के रिलेटिव कुछ भी लिख सकते हैं कि वेलकम टू माय प्रोफाइल या सपोर्ट मी, जो भी आपको अच्छा लगता है यहाँ पे आप लिख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। इतना लिखने के बाद से इसके नीचे आएंगे तो जेंडर का ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको दो ऑप्शन मिलेगा, मेल और फीमेल। यदि आप लड़का है तो मेल पे क्लिक कीजिए, लड़की है तो फीमेल पे क्लिक कीजिए। तो मैं लड़का हूं तो मेल पे क्लिक कर देता हूं। उसके बाद से उसके नीचे आएंगे तो डेट ऑफ बर्थ का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जनवरी का जो ऑप्शन दिया गया ना 2024, यहाँ पे क्लिक करना है और डेट ऑफ बर्थ अपना यहाँ पे हिसाब से कर लेना है, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है, ठीक है। उसके बाद से यहाँ पे डॉन का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक कर देना है तो आपका डेट भी यहाँ पे सबमिट हो जाएगा। नीचे पासवर्ड का दो ऑप्शन मिलेगा। अब आप लोग सोचते होंगे कि दो पासवर्ड क्यों यहाँ पे पूछा गया है। बिल्कुल पूछा गया है, इसलिए पूछा गया है कि ताकि आप पासवर्ड जो डाल रहे हैं गलत नहीं ना डाल रहे हैं, इसलिए दो बार पूछा गया है। तो फर्स्ट बार में जो पासवर्ड आप डाल रहे हैं ना, वही सेम पासवर्ड सेकेंड बार में भी डालना है। यहाँ पे बगल में स्क्रीन में शो कर रहा है, इसी प्रकार के पासवर्ड डालना है। मैं एक बार बोल के भी बता देता हूँ, जो भी पासवर्ड डाल रहे हैं पहले आपको लेटर में डालना है, पहला अक्षर कैपिटल, उसके बाद से स्मॉल, उसके बाद से एक दो तीन ऐसे करके आठ अंक के पासवर्ड डालना है। तो चलिए मैं यहाँ पे फटाफट अपना पासवर्ड भी डाल देता हूँ। हम यहाँ पे पासवर्ड भी डाल लिए और मेरा पूरा अकाउंट पूरा तरह से क्लियर हो चुका है। ऊपर सेव करने का ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पे मैं अब क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे क्लिक करते हैं तो बहुत सारे का प्रॉब्लम क्या होता है कि किसी किसी में रेड आ जाता है, कभी यूजर आईडी पे रेड आ जाता है, मतलब हर किसी में कोई ना कोई प्रॉब्लम होता है, बट मेरे में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा।
यहाँ पे देख सकते हैं सबमिट सक्सेसफुल हो गया है। तो मैं यहाँ से बैक निकलता हूँ और लाइव प्रूफ यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखा दूँ कि मेरा अकाउंट जो है यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। तो इतना तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि masti app Me Account Kaise Create करना है। आशा करता हूं कि आप लोगों को अकाउंट क्रिएट करने में अब कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।